नमस्कार, मैं हूं साक्षी शिवा और आप देख रहे हैं dtv bharat. आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। मंत्री विजय चौधरी ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि उच्चतम न्यायालय ने केंद्र सरकार की कार्यशैली पर उंगली उठाई है और सुप्रीम कोर्ट का आदेश स्वागत योग्य है। विजय चौधरी ने यह भी कहा है कि चुनाव आयोग की मर्यादा बरकरार रखनी चाहिए और कोई गड़बड़ी नहीं है तो केंद्र सरकार को फाइल दिखाने में क्या दिक्कत है।
और मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति से संबंधित संचिका ही मंगा ली है। ये एक ऐतिहासिक घटना है। आज तक इस तरह का आदेश उच्चतम न्यायालय द्वारा किसी संवैधानिक संस्था या यूं कहिए कि उच्चतम संवैधानिक संस्थाओं, जैसे देश में चुनाव आयोग है या पहले तो प्लानिंग कमीशन था, योजना आयोग था, अब नीति आयोग है या अन्य दूसरे सीवीसी हैं, मुख्य सतर्कता आयुक्त होते हैं, या कोई भी बड़ी विश्वसनीय उच्चतम संस्थाओं में नियुक्ति अगर पारदर्शी ढंग से नहीं होगी तो इससे तो उस संस्था की गरिमा घटेगी।
नमस्कार, मैं हूं साक्षी शिवा और आप देख रहे हैं dtv bharat. आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। मंत्री विजय चौधरी ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि उच्चतम न्यायालय ने केंद्र सरकार की कार्यशैली पर उंगली उठाई है और सुप्रीम कोर्ट का आदेश स्वागत योग्य है। विजय चौधरी ने यह भी कहा है कि चुनाव आयोग की मर्यादा बरकरार रखनी चाहिए और कोई गड़बड़ी नहीं है तो केंद्र सरकार को फाइल दिखाने में क्या दिक्कत है।
और मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति से संबंधित संचिका ही मंगा ली है। ये एक ऐतिहासिक घटना है। आज तक इस तरह का आदेश उच्चतम न्यायालय द्वारा किसी संवैधानिक संस्था या यूं कहिए कि उच्चतम संवैधानिक संस्थाओं, जैसे देश में चुनाव आयोग है या पहले तो प्लानिंग कमीशन था, योजना आयोग था, अब नीति आयोग है या अन्य दूसरे सीवीसी हैं, मुख्य सतर्कता आयुक्त होते हैं, या कोई भी बड़ी विश्वसनीय उच्चतम संस्थाओं में नियुक्ति अगर पारदर्शी ढंग से नहीं होगी तो इससे तो उस संस्था की गरिमा घटेगी।